Do you speak english का क्या मतलब होता है और इसका किस तरीके से आप जवाब दे सकते हैं अलग अलग सिनेरियो में, ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। Do you speak english का मतलब होता है कि क्या आप इंग्लिश बोलते हैं या क्या आप अंग्रेज़ी बोल सकते हैं। तो अगर आप इंग्लिश बोल सकते हैं बिल्कुल फ्लुएंटली तो आप कह सकते हैं yes I speak English fluently, I speak English fluently या absolutely English is my first language, यानी कि हाँ इंग्लिश मेरी पहली भाषा है, यानी कि मेरी मुख्य भाषा है, तो मैं बहुत अच्छे से बोल सकता हूँ या बोल सकती हूँ। या आप कह सकते हैं yes I am proficient in English. या आप जो इंग्लिश को ज़्यादा फ्लुएंटली नहीं बोल पाते, सिर्फ काम चलाऊ सी बोल लेते हैं, तो आप कह सकते हैं yes I can speak English although it's not my first language, यानी कि हाँ मैं इंग्लिश बोल तो लेता हूँ पर ये मेरी फर्स्ट लैंग्वेज नहीं है, या बोल तो लेती हूँ ये मेरी फर्स्ट लैंग्वेज नहीं है। या आप कह सकते हैं I can communicate in English but it's not perfect, यानी कि हाँ इंग्लिश में बातचीत तो कर लेता हूँ या कर लेती हूँ पर इंग्लिश मेरी परफेक्ट नहीं है। या आप ये भी कह सकते हैं I have some knowledge of English so we can try, यानी कि हाँ मुझे इंग्लिश की थोड़ी सी नॉलेज है तो हम ट्राई कर सकते हैं कि हम बात कर पाएँ या नहीं। या आप इंग्लिश बिल्कुल नहीं बोलते हैं तो आप कह सकते हैं I am sorry I don't speak English, यानी कि मुझे माफ़ करें मुझे इंग्लिश नहीं आती या मैं इंग्लिश नहीं बोल पाता हूँ या बोल पाती हूँ। No English is not a language I am familiar with, यानी कि नहीं इंग्लिश वो भाषा नहीं है जिसके साथ मैं फेमिलियर हूँ या मुझे आती हो। या आप ये कह सकते हैं unfortunately I don't have any English speaking skills, यानी कि दुर्भाग्य से या दुर्भाग्यपूर्ण है ये कि मुझे इंग्लिश नहीं आती या मुझे इंग्लिश के स्किल्स नहीं हैं। या फिर आप इस तरीके से भी कह सकते हैं कि जैसे आप इंग्लिश में सामने वाले के साथ प्रैक्टिस करना चाहते हैं, बोलना चाहते हैं, तो आप कह सकते हैं यस आई डू, यानी कि हाँ मैं बोल लेता हूँ या बोल लेती हूँ। Would you like to practice English together, यानी कि क्या आप मेरे साथ इंग्लिश की प्रैक्टिस करना चाहेंगे। या आप कह सकते हैं I can speak a bit of English, यानी कि हाँ मैं थोड़ी सी इंग्लिश बोल सकता हूँ, बोल सकती हूँ। How can I assist you, यानी कि मैं तुम्हारी कैसे मदद कर सकता हूँ या कर सकती हूँ। या आप ये भी कह सकते हैं I am still learning but I'd be happy to try speaking in English with you, यानी कि मैं सीख रहा हूँ या सीख रही हूँ, मतलब अच्छे से तो नहीं आती पर तुम्हारे साथ ट्राई कर सकते हैं। या फिर आप अगर किसी दूसरी लैंग्वेज में बात करना चाहते हैं, इंग्लिश में आप बात ही नहीं करना चाहते, तो आप इस तरीके से कह सकते हैं yes I speak English but my primary language is, तो उसके बाद उस लैंग्वेज का नाम ले सकते हैं आप। मेरी प्राइमरी लैंग्वेज जो मुख्य भाषा है वो हिंदी है, पंजाबी है, मराठी, तेलुगु, तमिल, जो भी आपकी भाषा है वो आप यहाँ पर कह सकते हैं। या आप ये कह सकते हैं I can communicate in English but I am more comfortable in, और उसके बाद आप अपनी भाषा बता सकते हैं, हिंदी, इंग्लिश, तमिल, तेलुगु, जो भी आपकी भाषा है।
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।